मिर्ची कीमा तुरई यह बहुत ही जायखेदार बनता है तो चलिए देख लेते हैं कि इसके लिए हमें किन-किन चीजों की ज़रूरत होगी इसके लिए हमने यहां पर लिया है आदा किलो कीमा आदा किलो लिये हमने तुरही देखिए मैंने यह बड़ी वाली तुरही लिये इसको भी मैं छील लूँगी यह मैंने आपको दिखाने के लिए रखी है फिर हम इसको छोटे-छोटे टुकडो में काट लेंगे तीन मीडियम साइज की प्याज इसको हमने चॉप कर लेना है और दो बड़े साइज के टमाटर इसको भी हमने इस परा चॉप कर लेना है टू टी स्पून अद्रक ग्रेट किया हुआ और टू टी इस्पून ही लेसन ये भी हमने इसको ग्रेट कर लिया है और साथ से आठ हमने ये बड़ी वाली मिर्ची ली है यह सिफ जायकी के लिए हम इसको उसको यूज करेंगे इसका जायका बहुत अच्छा होता है इसमें तीखापन बिल्कुल भी नहीं होता है, तो आप साथ से आत ये बड़ी वाली मिर्ची ले लें, तो टीजपून धनिया पाउडर, नमक लेंगे हम पैस्ट के हिसाब से, हाफ टीजपून गरम मसाला पाउडर, वन फोर टीजपून हल्दी पाउडर और हाफ टीजपून लाल म मिर्च पाउडर, दो से तीन तेजपून ये छोटे साइस के तेज लिए मैंने तीन ले लिए हैं, थोड़ा सा हरा धनिया चाहिए हमें, और हमें चाहिए कोकिंग ओयल, तीरी टेबल इस्पून हम कोकिंग ओयल लेंगे, मैंने यहां पर सरसोका तेल लिया है, आप चाहें तो घी या रिफाइन भी यूज़ कर सकती है, आप को जो पसंद हो आप अपने हिसाब से घी तेल ले सकती है, तो चलिए शुरू करते हैं, फिर हम बनाना मिर्ची कीमा तुरइए, इसके लिए हमें बर्तल लेंगे, तो सबसे बहले हम गैस अन करते हैं, लेकिन मीडियम पर हमें सिर्फ तीन बड़े चमज ओएल लेना है, अब इसको हलक असा हम गरम होने देंगे, दीए ओएल गरम हो चुका है, अब हम इसमें यह बारी ग्रेट क्या हुआ लेसन डाल देंगे, और इसी के साथ इसमें अधरक भी डाल देंगे, और तेज पता भी और इसको अच्छे से फ्राई करते हैं, थोड़ी शी ज़िए अधरक लसन अच्छे से फ्राई हो चुका है, हमने इसको एक मिनट तक भून लिया है, हमें अधरक लसन को इतना फ्राई करना है कि इसका कच चपन निकल जाए उसके बाद फिर हम इसमें कीमा डालेंगे और इसको अख्यों से बूल लेंगे 2-3 मिनिट हमें इसको बूल लेना है कीमा हमारा अच्छा से बुन चुका है और कीमे ने पानी भी छोड़ना शुरू कर दिया है तो अब हम इसी के साथ इसमें ये मसाले डालेंगे इसमें लाल मिर्ची पाउडर, खल्दी पाउडर और धन्या पॉडर डालते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसी के साथ अब हम इसमें ये प्यास डाल देंगे बारे कटी हुई और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब फिर इसको हम 2-3 मिनट के लिए भून लेते हैं और इसमें हम टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे दो मिनट हम इसको इस तरीके से भून लेते हैं तब तक हम अपनी हरी मिर्चों को मोटा मोटा काट लेते हैं और हमने तुरही भी काट लेनी हैं देखी 2 मिनट हो गए है इसको कोख होते वे हमने इसको कवर नहीं किया इसको कवर करके नहीं पकाना है अब आपने अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करके फिर तीन से चार मिनट के लिए पकने के नहीं रख देंगे, हमने अभी इसको कवर नहीं करना है। अब हम इसको कवर करके पाँच मिनट के लिए इसी तरीखे से पकने के लिए रख देंगे। अब हम इसको एक बार अच्छे से चला देंगे। और हम इसको मेडियं पर करेंगें। और इसमें यहीं मोटी मोटी हरी मिर्चा काची हैं बेट अतनीuk हरी मिर्चा काची है ही अब अग्द्श्मव नाड़ने हैं। और इसको हमें एक से दू मिनट इसी तरिफे से चलाते हुए पकाना है। अब इसको पकते हुए दो मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें ये कटी हुई तुरही डाल देंगे। अब इसमें अबा कीमा और अब टक हो चुका है, बाकिती ये तुरही के साथ अच्छे कोख जाएगा। और तुरही भी अच्छे से नर्म हो जाएंगी। इसे के साथ अब हम इसमें यह गरम मसाला एट कर देते हैं एक बार अच्छे से इसको मिक्स कर देते हैं और इसको मीडियम से लोग पद पांच मिनट के लिए फिर कवर करके रख देंगे इस दरीक से बस देखें कीमा और तुरई को पकते हुए फिर से पांच मिनट हो चुके हैं अब पांच मिनट के बास फिर अब इसको खोल कर देखते हैं यह देखे, तुरही काफी सॉफ्ट हो गई है और पानी भी है अभी नीचे पानी छोड़ रही है तो हमें पानी डालने की इसमें जरूरत नहीं है यह इसी पानी में अच्छे से पक जाएगा क्योंकि हम ने इसमें जादा ग्रेवी ने रखनी है हमने इसको खुश्रक पकाना कीमा हमारा बहुत अच्छे से पक चुका है तुरही भी हमारी बिल्कुल सॉफ्ट हो गई है अब इसका हल कासा हमने ऐसी खोल का सिलो आज पर पानी इसका हल कासा खुशक करना है अभी इसमें थोड़ी सी नमी है इसको हमने सुकानी है थोड़ी सी और हमारा कीमा पक कर तयार है इसमें थोड़ा सा हरा अधनिया डाल दूँगी थोड़ा सा गार्निशिंग के नहीं रख लूँगी और अब मैंने इसको हलका सा खोल कर ही पकाना है इसको इस तरीखा से उसके बाद फिर यह सर्फ करने के लिए बिलकुल तयार है शुरू से अब तक कीमा पकते हुए पूरे 25 से 30 मिनट हो चुके हैं बीच बीच में हम इसको चलाते रहे थे लीजिए मिर्ची कीमा तुरही बनकर बिलकुल तयार है यह बहुत ही जायसेदार बनी है आप इसको जरूर बनाएं इसको रोटी और पराटे के साथ सर्फ करें यह बहुत ही जायकदार लगती है यह डीश रमजानों में सहरी में आप इसको जरूर बनाएगा और मुझे जरूर बताएगा कि मेरी यह रेसिपी आपको कैसी लगी मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिए श टायका किसी वीडियो का किसी इसको क्या किसी बहा मेची यहुत ही शिरूर भाटे की के इसको जर शयका की जरूर रम झालाएगा।